नमस्कार, मैं हूं देवांजलि मोइत्रा। गलवान घाटी विवाद अब चीन के लिए सिरदर्द बनता जा रहा है और चीन इस झंझट को जल्दी खत्म करना चाहता है। इसीलिए चीन अब सीधे तौर पर बात करके पीछे हटने को राजी हो सकता है। राजनीतिक मामलों के जानकार और रक्षा मामलों के जानकारों की माने तो चीन एक सार्थक बातचीत के बाद धीरे धीरे पीछे हटना चाहता है, क्योंकि रणनीतिक तौर से भारत ने चीन को सबक सिखा दिया है। भारत चुशूल सेक्टर में बढ़त पर है। सपंग्गुर गैप के उत्तर में ब्लैक टॉप भारत का सबसे अहम ठिकाना है। ब्लैक टॉप, गुरुंग हिल और मागर हिल चार किलोमीटर चौड़े और छह किलोमीटर लंबे स्पंग्गुर गैप पर भारत की पूरी नजर है। मागर हिल, मुखपरी, Rejang La और रेचिन ला स्पंग्गुर सो के दस किलोमीटर दक्षिणी किनारे पर नजर रखती है। इस बात से यह समझा जा सकता है कि चीन क्यों पीछे हटना चाहता है। इसका मतलब ये हुआ कि चीन भारतीय सेना की जाल में पूरी तरह फंस चुका है। इसीलिए दुनिया भर में अपनी ताकत का एहसास कराने वाला चीन भारत से सांकेतिक हार की वजह से पीछे हटेगा। इसके साथ ही साथ सितंबर चल रहा है और सर्दियां जल्दी शुरू होने वाली। चीनी सेना सबसे ऊंचाई वाले युद्ध क्षेत्र में रुकना नहीं चाहते, क्योंकि अगर रुके तो माइनस डिग्री सेल्सियस तापमान में चीनी सैनिक का खून जम जाएगा और लड़ाई तो दूर, उससे पहले ठंड ही मार देगी, क्योंकि चीनी सैनिक ठंड में कभी काम नहीं करते, जबकि भारतीय सैनिक ठंड में काम करने के लिए अभ्यस्त हैं। चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता झाओ लिजियान ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हमें उम्मीद है कि हमारी सेना बहुत जल्द सीमा से लौट आएंगी और एल ए सी पर कोई तनाव नहीं होगा। इसके आगे चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने कहा कि आप सब जानते हैं कि चार हज़ार मीटर की ऊंचाई पर कितनी ठंड पड़ती है और क्या होता है। सर्दियों में पहाड़ रुकने लायक जगह नहीं होती। ऐसे में हमें उम्मीद है कि हम कूटनीतिक नजरिए से इस विवाद को जल्द से जल्द सुलझा लेंगे। मौजूदा वक्त में एल ए सी पर चीन और भारत की सेनाएं आमने सामने हैं, जहां का तापमान शून्य से माइनस पचास तक जाता है। वहीं सूत्रों की माने तो भारत ने अपने सैनिकों के लिए ठंड से बचने का पूरा इंतजाम कर दिया। तो आप समझ सकते हैं कि क्यों चीन की अकड़ ढीली पड़ी और क्यों चीन पीछे हटने के लिए तैयार हुआ। अब देखना होगा कि आगे क्या होता है और समझौते का ऐलान कब होता है।